हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Vacancy Era Education में। तो दोस्तों, आज मैं एकदम लेटेस्ट भर्ती की बात करने वाला हूँ। रक्षा मंत्रालय से निकली हुई भर्ती, जिसके आवेदन प्रक्रिया 20 अप्रैल से होने वाली है। यानी कि दोस्तों एकदम न्यू भर्ती है ये। और ये आपको बता दें कि 8वीं, 10वीं, 12वीं और डिप्लोमा क्वालिफिकेशन है तो आप सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आवेदन भी इसकी 20 अप्रैल से शुरू होगी और काफ़ी अच्छी पोस्टें हैं और आप देखिएगा पूरा नोटिफिकेशन। और आपको बता दें कि ये नोटिफिकेशन कल पब्लिकली जारी हुआ था। ये सबसे पहले हिंदुस्तान लाइव ने जारी किया था, जिसके अनुसार मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं आपको इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन दिखाऊंगा, जिससे आप लोगों को आसानी से समझ में आएगा और आप आसानी से आवेदन कर पाएंगे। इसी दौरान आप लोगों के लिए सबसे अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि ये ऑल इंडियन वैकेंसी है। इसमें महिलाओं को भी चांस दिया गया है, पुरुष को भी चांस दिया गया है। महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। और साथ ही आप भारत के किसी भी राज्य से रहने वाले स्टूडेंट हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास आयु सीमा 18 से 30 वर्ष और साथ ही S C S T categories को रिलेटिव जो रिजर्वेशन दिया जाता है उसके अनुसार आप हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। I hope कि आपको ये पूरे अच्छे से समझ में आएगा और आप इसके बारे में जान सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको अगर नोटिफिकेशन के बारे में किसी प्रकार की समस्या हो तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। और साथ ही आपको बता दें, अगर आप हमारे Vacancy Era Education पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे Vacancy Era Education को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि आज नोटिफिकेशन आप प्राप्त कर रहे हैं। तो दोस्तों मैंने इसका थोड़ा सा नोटिफिकेशन, मैंने कहा था इस, इसका हिंदुस्तान लाइव से सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप इसके नोटिफिकेशन का लिंक देख सकते हैं। अगर आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट का जानते हैं लिंक या वेबसाइट जानते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं जानते तो मैं आपको इसकी ऑफिशियली वेबसाइट भी प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 17 मार्च 2020 डेट इशू होने की डेट है, पर ये इस तारीख को इशू नहीं हुआ। अब बात करें छावनी परिषद रक्षा मंत्रालय भारत, तो ये भर्ती ministry of defence of government से अनुसार निकाली गई है। अब I hope कि आपको जॉब लोकेशन का पता चल गया होगा, क्योंकि ये आपको बता दें कि हिमाचल में आपकी हिमाचल प्रदेश में आपकी जॉब होगी। आगे हम बात करें स्टेट ओपनिंग, स्टार्टिंग ओपनिंग की बात करें तो दोस्तों मैंने पहले ही कहा था ये देख लीजिएगा बीस तीन और ये बीस पाँच तक चलने वाली है, यानी कि बीस पाँच तक आवेदन कर सकते हैं आप लोग। इसमें काफ़ी लंबा टाइम है, आप लोग आवेदन करने के लिए पंद्रह मई तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की साइट ये है, आवेदन यहाँ से कर सकते हैं। अब हम बात करें पोस्टों के बारे में, no offline application for only for online application आवेदन कर सकते हैं। पोस्टों के अनुसार यहाँ पे क्लर्क की पोस्ट दी हुई है, फायरमैन की पोस्ट दी हुई है, बर्ग गार्ड की पोस्ट दी हुई है, एक्सरा टेक्निकल की पोस्ट दी हुई है, मॉडिफाइड की, वायरमैन की और सॉफ्टवेयर की और सुपरवाइजर की, ये सारी पोस्टें यहाँ पे दी हुई है। तो अपनी पोस्ट के अनुसार यहाँ पे देख सकते हैं। क्लर्क की पोस्ट की बात करें दसवीं बारहवीं क्वालिफिकेशन, फायरमैन की बात करें दसवीं बारहवीं के साथ डिप्लोमा, और यहाँ पे इसमें फिजिकल भी दिया हुआ है। अगर आप इसमें आवेदन करते हैं फायरमैन में तो फिजिकल भी होगा। इसी दौरान एक्सरे टेक्निकल, वेब स्टाफ वगैरह वगैरह जो भी पोस्टें हैं आपके यहाँ पे देख सकते हैं, आठवीं पास, दसवीं पास, तो इनमें वेलमैन में आपके पास आठवीं पास है और इन सारी पोस्टों में आठवीं पास है, तो आप इन अपनी पोस्ट के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। अब आपके पास 18 से 30 वर्ष की आयु होगी होगी और इसी दौरान हम बात करें application फ़ीस की, तो application फ़ीस के लिए आपको देना होगा 500 से 100 रुपये तक का, यानी कि जनरल ओबीसी कैटेगरी को 500 रुपये, जबकि एससी एसटी कैटेगरी और महिलाओं को 100 रुपये देना होगा। अब इसकी बात करें पेपर के बारे में, तो पेपर भी देख सकते हैं, इसमें 100 क्वेश्चंस का पेपर होगा और करीबन यहाँ पे आप इसमें देख सकते हैं सिलेबस के अनुसार आप एग्जाम दे पाएंगे। पहले तो अभी आवेदन कीजिए, फिर बाद में आप इसका सिलेबस भी देख सकते हैं। मैं आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जिसमें आप लोग आसानी से आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगली भर्ती के साथ फिर शुरुआत करेंगे। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।